दोस्तों, बाहुबली जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म देने वाले film maker S S Rajamouli ने अपनी multi starrer period drama film triple R की शूटिंग शुरू की, लेकिन ये फिल्म कोरोना महामारी के कारण कई बार पोस्टपोन हुई। लेकिन फिर फाइनली फिल्म की शूटिंग पूरी हुई और मेकर्स ने फिल्म की रिलीज डेट अनाउंस की 13 अक्टूबर 2021। लेकिन अब फिल्म से जुड़े रिपोर्ट्स की माने तो एस एस राजमौली की ट्रिपल आर का अपनी तय रिलीज डेट पर रिलीज होना असंभव सा लग रहा है। ट्रिपल आर के एक्टर्स में से एक एक्टर ने बताया कि ये 13 अक्टूबर को कैसे रिलीज हो सकती है। Ram Charan तेजा और जूनियर एनटीआर दोनों के हिस्सों की कुछ शूटिंग अभी बाकी है। Ram Charan इस साल ट्रिपल आर की शूटिंग नहीं कर पाए क्योंकि वो अपनी अन्य फिल्म Acharya, जिसमें वो अपने पिता चिरंजीवी के साथ नजर आएंगे, उसकी शूटिंग में बिजी थे। वहीं एनटीआर ने भी इस साल शूटिंग नहीं कर पाए। प्लान ये था कि दोनों के हिस्सों की शूटिंग करके जुलाई 2021 तक फिल्म की शूटिंग पूरी कर देंगे। कोरोना की दूसरी लहर के कारण अब ये असंभव सा लग रहा है। रिपोर्ट्स की माने तो ट्रिपल आर रिलीज के लिए अगले साल तक पोस्टपोन हो सकती है। शायद हो सकता है कि जनवरी 2022 को मकर संक्रांति के दौरान हमारी फिल्म आए, लेकिन अभी कुछ भी फिक्स नहीं कहा जा सकता। वेल, दोस्तों, जब पूछा गया कि क्या ये फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर रिलीज हो सकती है, क्योंकि देखा जाए तो सभी जितने भी बड़े-बड़े एक्टर्स अपनी फिल्मों को OTT पर ला रहे हैं, तो उन्होंने ट्रिपल आर की रिलीज को, डिजिटली रिलीज को सिरे से नकार दिया। कहा कि नहीं, हमारी फिल्म OTT प्लेटफॉर्म पर नहीं रिलीज होगी, बाद में रिलीज होगी, सबसे पहले वो फिल्म थिएटर में रिलीज होगी। वेल, दोस्तों, आपको इस बारे में क्या कहना है? क्या फिल्म को अक्टूबर में रिलीज करनी चाहिए या फिर 2022 तक पोस्टपोन करना सही रहेगा? आप पर छोड़ता हूं, आपकी क्या राय है, आप कितने एक्साइटमेंट है या क्या आपकी एक्साइटमेंट कम हो जाएगी पोस्टपोन होने से? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय शेयर करें। Thank you so much.